ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम अपने को आत्मा समझ जाएंगे तो परमात्मा से हमारा कनेक्शन अच्छे से जुड़ जाएगा और जब ये कनेक्शन जुड़ जाएगा तो उनके द्वारा जो गोड़ और शक्तियां हम सभी को वर्षिक रूपे मिलती हैं वो हमें सहेज मिल जाएंगी अब कैसे हम उनसे कनेक्शन जोड़ें तो उसके लिए हमें थोड़ा सा टाइम निकालके अभ्यास करना है किस चीज का अभ्यास करना है कि यह शरीर हमारा पांस्तत्तों का बना है और इसमें हम चैतन शक्ति आत्मा विराजमान है जब हमारा यह अभ्यास गहरा होता जाता है अब गहरा होने का मतलब यह नहीं है कि हम सारे काम धाम छोड़के इसी अभ्यास में लग जाएं ऐसा मतलब नहीं है मतलब यह है कि हम जैसे काम काज करते हैं तो भी हमें यह नसा रहता है कि हम डियम हैं हम डॉक्टर हैं, मास्टर हैं तो हम इस नसे से कारे करते हैं ऐसे ही जब हम कारे करें तो यह नसे से कारे करें कि हम इस शरीर में विराजमानिक चैतन शक्ती हैं तो हमें student, college, register, office ये सारी बातें याद आएंगी हम समझें कि अगर हम इस नसे में रहें कि हम डॉक्टर हैं तो हमें clinic, patient, medicine, सबी चीजें याद आएंगी ऐसी जब हम अपने को आत्मा समझेंगे तो हमें परमपिता परमात्मा की याद सहेज और स्वतहा आएगी क्योंकि वो आत्मा का पिता है, शरीर का नहीं तो इस तरह से हमने अपने जीवन में इस अनुभाव को आगे बढ़ाया है और इसे और भी गहरा बनाते जा रही हैं क्योंकि जो चीज हमें परमात्मा से मिलती है वो हमारे जीवन के, हमारे कारवेवार में हर जगे काम आती है ऐसा नहीं कि कहीं काम आए कहीं नहीं आए दुनिया की नित्र समन्दी, हमारे जीवन कारवेवार में हर जीवन कारवेवार में हर जाए